Hi everyone, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं आपका होस्ट एंड दोस्त Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे youtube channel JrTutorials में। फ्रेंड्स, आज का जो अपडेट लेकर आया हूं एकदम फ्रेश अपडेट्स आपके लिए लेकर आया हूं। फाइनल ईयर वाले स्टूडेंट्स अगर ये वीडियो देख रहे हैं तो ये वीडियो आप लोग के लिए एक बहुत वरदान साबित हो सकते हैं दोस्तों। बहुत अच्छा गुड न्यूज़ आपके लिए लेकर आ गया हूँ दोस्तों। तो खबर ये डायरेक्टली मैं बात करता हूँ खबर की, तो नॉर्मली आपको बता दूँ कि जो हमारे higher and technical education minister है, जो हमारे Uday Samant जी है, उन्होंने UGC को एक लेटर लिखा है दोस्तों। दो ट्वीट उन्होंने किया है, एक मराठी में एक इंग्लिश में। वो ट्वीट मैं आपको पढ़ के सुनाऊंगा, लेकिन पहले मैं डायरेक्टली खबर आपको बता दूं दोस्तों, बिना किसी देरी के मैं आपको खबर से दूर नहीं रख सकता दोस्तों। तो खबर ये है, जैसा मैंने बोला कि Uday Samant जी जो है हमारे मिनिस्टर जी, उन्होंने UGC को खबर एक लेटर लिखा हुआ है। वो लेटर में उन्होंने क्लियर कट मेंशन किया है, उन्होंने कहा है UGC को रिक्वेस्ट की है कि फाइनल ईयर वाले का एग्जाम्स भी कैंसिल कर दिया जाए दोस्तों। तो ये आप लोग के लिए एक बहुत बड़ी गुड गुड न्यूज़ हो सकती है। उन्होंने कहा है कि जैसे कि अभी पता है आप लोगों को कि कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन जो है बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहा है महाराष्ट्र में तेज़ी से, तो ये जो है नॉर्मल नहीं नज़र आता है। ऐसे सिचुएशन में एग्जाम्स लेना बहुत ज़्यादा रिस्की हो जाएगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स की जान का रिस्क हो जाएगा दोस्तों। तो ये अफोर्ड नहीं कर सकते हम महाराष्ट्रियन। तो नॉर्मली यही बोला है UGC में रिक्वेस्ट किया है Uday Samant जी ने कि प्लीज़ आप एक्शन लीजिए एंड फाइनल ईयर का एग्जाम्स कैंसिल कीजिए। पूरी खबर देखेंगे, एक एक ट्वीट जो भी किया उन्होंने मैं आपको रीड करके बताऊंगा, लेकिन आप स्क्रीन पर आप देख पा रहे हो, मैं लेके आ गया हूँ आपको स्क्रीन पर Uday Samant जी के जो ऑफिशियल ट्विटर हैंडल है, minister of higher education technical education minister, आप देख पाओगे। तो ट्वीट उन्होंने किया है, ये रहा एक मराठी वाला जो ट्वीट है एंड दूसरा जो आपको दिख रहा होगा ये इंग्लिश वाला ट्वीट है। यहाँ पे डायरेक्टली मैं एंटर होता हूँ कि ये ट्वीट में एग्जैक्टली वो लेटर में उन्होंने क्या कहा है UGC को, मैं आपको टोटल खबर बताने की कोशिश करता हूँ दोस्तों। आप देख सकते हो यहाँ पे कि उन्होंने एक लेटर लिखा हुआ है, minister higher and technical education minister जो हमारे Uday Samant जी, उन्होंने किसको लिखा है, to chairman university grant commission UGC जो है उनको लेटर लिखा हुआ है। क्या बोला लेटर में आपको मैं पढ़ के यहाँ पे दिखा रहा हूँ। Dear sir, UGC issued guidelines on 29 April 2020 in view of COVID nineteen pandemic and subsequent lockdown. Meanwhile government of Maharashtra appointed a state level committee. मतलब क्या बोला है क्लियरली कि ये जो है ट्वेंटी नाइन अप्रैल को नॉर्मली इसके ऊपर एक जो गाइडलाइंस निकाली गई थी उसके ऊपर जो नॉर्मली मीटिंग है वो मीटिंग कंडक्ट की थी स्टेट लेवल के हिसाब से, एंड वो मीटिंग के हिसाब से UGC की गाइडलाइन की फॉलो करने के लिए यहाँ पे बोला गया है। And after considering the UGC guidelines and consulting various stakeholder, the state level committee submitted its recommendation to state government on six May. तो छः मई को जो भी रिकमेंडेशन था वो UGC की गाइडलाइंस को मान लिया गया था एंड उसके हिसाब से जो भी एक्शन था वो ले लिया गया था। लेकिन अगर बात करूँ फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स वालों के लिए, तो यहाँ पे क्लियरली उन्होंने यहाँ पे बोला है कि ये जो है हमारे लिए एक पेंडेमिक सिचुएशन है जिसमें महाराष्ट्र जो है पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा कोविड नाइन्टीन का जो केसेस है वो महाराष्ट्र में है, जिसके वजह से ये दिक्कत हो जाएगी अगर आप फाइनल ईयर का एग्जाम्स रखवाओगे दोस्तों। तो यहाँ पे सोशल डिस्टेंसिंग का follow and safety and health issue हो सकता है हमारे स्टेट के गवर्नमेंट को। इसके लिए यहाँ पे क्लियरली उन्होंने बोला गया है कि state government decision to promote students of diploma, under graduate, post graduate, excluding बोला है यहाँ पे कुछ चीज़ एक्सक्लूडिंग छोड़ के बोला है यहाँ पे कि मेडिकल, एग्रीकल्चर, एनिमल हस्बेंड्री ये छोड़ के बोला है, बाकी जितने भी चीज़ें सबको बोल दिया गया है कि आप क्या करो, जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स हैं उसको पास कर दो। यहाँ पे एक और चीज़ बोला है, considering the present situation of COVID nineteen pandemic in Maharashtra state as per the recommendation of state level committee conducting exam for final year students of UG and PG in the month of July two thousand seem difficult. मतलब क्लियरली बोल दिया है कि ये जो under graduate and post graduate का जो एग्जाम है वो अभी बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लग रहा है जुलाई के मंथ में, बिकॉज कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन नॉर्मल नहीं हो रहा है। और क्या कहा है, in the view of COVID nineteen pandemic situation in Maharashtra and considering the feasibility of conducting the exams of approximately eight lakh to ten lakh student from all across Maharashtra and India is by maintaining all safety process protocols seems very challenging and may endanger the safety and health of student. मतलब क्लियरली बोला है कि अगर एग्जाम्स हम लेते हैं जुलाई में, जो आपको डेट हमने सबमिट किया है कि जुलाई में हम फाइनल ईयर की एग्जाम्स लेने वाले हैं, तो लगभग आठ से दस लाख स्टूडेंट्स जो है वो उनकी जान जो है वो खतरे में आ सकती है। बिकॉज एक तरीके से एग्ज़ाम लेना मतलब ये हो सकता है कि हम लोग कोविड नाइन्टीन केसेस भी बढ़ा दें एंड जिसकी वजह से जो सेफ्टी होता है एंड हेल्थ इश्यूज होता है स्टूडेंट्स का वो हम लोग जो है उसके वजह से स्टूडेंट जो है प्रॉब्लम में आ जाए। Hence I am the opinion I am I am of the opinion that terminal final exam should not be conducted. मतलब ये इन्होंने एक अपनी तरफ से एक रिक्वेस्ट की है UGC को कि मेरा मानना ये है कि ओपिनियन है उनका कि टर्मिनल जो एग्जाम होती है, जो फाइनल ईयर की एग्जाम्स होती है, वो शुड बी क्या हो जाए, कैंसिल हो जाए, शुड नॉट बी कंडक्टेड। मतलब क्लियरली बोल दिया है कि ये साल आप मत करवाइए, ऐसा उन्होंने बोला है। Considering the pandemic situation in the state, challenges of conducting exams of approximately eight to ten lakh students by following all safety protocols and in the view of students mental physical well. मतलब नॉर्मली क्या हो रहा है, बहुत सारे स्टूडेंट्स के मन में टेंशन आ चुका है, स्ट्रेस डेवलप हो चुका है बिकॉज ऑफ दैट, क्योंकि बहुत सारे अपने स्टेट से दूर है, बहुत सारे ऐसे हैं जिन्होंने पढ़ाई नहीं की है, उनके पास स्टडी मटेरियल नहीं है, बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स हैं जो डर रहे हैं कि हम जब भी एग्जाम देने अगर जाएंगे तो क्या होगा सोशल डिस्टेंसिंग का, क्या हमें कोविड नाइन्टीन केसेस नहीं हो सकता है, ऐसे ऐसे बहुत सारे डाउट्स उनके मन में है। तो यही सबको कंसिडर करते हुए जो हमारे Uday samant जी है, आप बोल सकते हो कि Uday samant जी ने एक तरीके के बहुत अच्छे इंसान है जो कि हमारे स्टूडेंट्स के दुख दर्द के बारे में समझते हैं एंड उसी को सोच के उन्होंने UGC को अपना जो लेटर है वो सबमिट किया है एंड उसमें क्लेम किया है कि आप फाइनल ईयर की एग्जाम्स भी कैंसिल करो। तो क्या यहाँ पे रिक्वेस्ट लास्ट लाइन में आपको पढ़ के बता रहा हूँ, रिक्वेस्ट जो है, I hereby request your your good self to kindly consider the option of promoting student without conducting exam. मतलब आप प्रमोट कीजिए स्टूडेंट्स को, फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को भी प्रमोट कर दीजिए without conducting the exams. Without conducting exam मतलब एग्जाम मत लीजिए लेकिन प्रमोट कर दीजिए जो लास्ट ईयर में है यूजी, अंडर ग्रेजुएट और पीजी मतलब पोस्ट ग्रेजुएट जो स्टूडेंट्स है। And grade grade game as per the UGC, जो भी UGC की गाइडलाइंस होती है उसके अकॉर्डिंगली आप ग्रेड दे दीजिए, चाहे आप फिफ्टी फिफ्टी फार्मूला यूज़ कर लीजिए, चाहे आप जो भी अलग मेथड यूज़ करना चाहते हैं आप यूज़ कर लीजिए, लेकिन आपको फाइनल ईयर की स्टूडेंट्स को एग्जाम्स को प्रमोट कर देना चाहिए और उनको प्रमोट करके पासिंग मार्क्स दे देना चाहिए। तो ऐसा उन्होंने रिक्वेस्ट किया है। तो request to please kindly issue guidelines in the regard for betterment of student. तो उन्होंने कहा है कि आपका जो भी डिसीजन लेगा हम, हम वेट करेंगे आपके डिसीजन का एंड जो भी इश्यूज गाइडलाइंस का जो भी रहेगा आप जल्दी से जल्दी रिलीज़ कीजिए for the betterment of the student, जो भी स्टूडेंट्स के हित में रहेगा आप सोचिए एंड सबमिट कीजिए। तो आप देख सकते हो यहाँ पे Uday samant जी का यहाँ पे ऑफिशियल सिग्नेचर भी है, ठीक है, तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा। तो दोस्तों यही था हमारा आज का अपडेट। आई होप ये अपडेट आपको अच्छा लगा होगा। एक तरीके से गुड न्यूज़ आप कह सकते हैं, because Uday Samant जी हमारे जो मिनिस्टर है उन्होंने खुद UGC को अगर लेटर लिख दिया है तो UGC ये बात को कंसिडर करेगा एंड जल्द से जल्द अपना जवाब जो भी रहेगा वो भेजने की कोशिश करेगा हमारे महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट को। तो दोस्तों जल्दी से जल्दी इंतजार कीजिए, हम भी आप जब भी कुछ भी नया अपडेट आएगा हम आपको वीडियो बना के बता देंगे दोस्तों। तो कैसा लगा है ये अपडेट आपको, ये प्लीज़ हमें कमेंट करके बताइएगा दोस्तों। वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ। दोस्तों अगर आप इस चैनल पे न्यू हो, हमारे कंटेंट्स आपको अच्छे लगते हैं, इसी प्रकार के अपडेट्स मिलते रहने के लिए मुंबई यूनिवर्सिटी से जुड़े हुए जितने भी अपडेट्स है, एजुकेशन से रिलेटेड जितने भी अपडेट्स है मिलते रहने के लिए इस चैनल को आप Subscribe कीजिए एंड साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। तो दोस्तों मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.